सभी भाइयों को, दोस्तों को मेरा नमस्कार। मैं हूं Prakash और आप सभी को यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज किस वीडियो में हम लोग सीखेंगे इस प्रकार का लोगो को किस प्रकार से बनाएंगे, इसका पूरा स्टेप जानने के लिए लास्ट तक वीडियो को वॉच करिए तो पूरा समझ में आ जाना है। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। मैं अपना न्यू पेज में आ चुका हूँ। सबसे पहले तो टूल बॉक्स में से इलिप्स टूल को सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल के साथ में इस प्रकार से ड्रैग करेंगे, गोला बन जाएगा। पी प्रेस कर दिया अपन, शिफ्ट के साथ में इसको छोटा करेंगे एक डुप्लीकेट बनाने के लिए, अंदर की ओर इसको ड्रैग करेंगे लगभग यहाँ तक, ठीक है। राइट क्लिक करेंगे, कॉपी हो जाएगा। वापस यहाँ पकड़ना है, कंट्रोल के साथ में ड्रैग करेंगे नीचे, यहाँ पर क्वाड्रेंट मिल जाना है, यहाँ पर छोड़ देना है, ठीक है। और एक बार इसमें क्लिक करेंगे, इस वाले एंकर पॉइंट को यहाँ पर डाल देंगे बड़े वाले सर्कल का सेंटर में। ऑल्ट एफ सेवन प्रेस करेंगे ट्रांसफॉर्म को ओपन करने के लिए अपन यहाँ से ओपन करेंगे, ऑलरेडी मैंने ओपन करके रखा है। एंगल में 270 करेंगे, कॉपीज में 3 और यहाँ से अप्लाई करेंगे इस तरीके से। इसको मैं फिलहाल के लिए हटा देता हूँ। वापस इसको सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल जी कर देता हूँ और यहाँ से सेलेक्ट करेंगे स्मार्ट फिल टूल और डिफ़ॉल्ट कलर फिलहाल के लिए अप्लाई कर देता हूँ। फिर से टूल बॉक्स में जाएंगे और यहाँ से प्लेन टूल मैंने सेलेक्ट कर लिया, यहाँ पर सेंटर आना है, एक लाइन बना देता हूँ इस तरह से। बाकी को सिलेक्ट करके डिलीट कर देता हूँ। वापस सेलेक्ट करेंगे और इसको मैं वेल्ड कर देता हूँ। यहाँ पर गड़बड़ हो गया, कोई बात नहीं। फिल कलर को मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ और यहाँ पर यूज करेंगे वर्चुअल सेगमेंट डिलीट टूल और इस लाइन को मैं हटा देता हूँ इस तरह से, ठीक है। सिलेक्ट है ही, वापस टूल बॉक्स में से शेप टूल ले लेंगे और यहाँ पर मैं सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से ब्रेक करूँगा, यहाँ फिर सेलेक्ट करके यहाँ से ब्रेक करूँगा, कंट्रोल के प्रेस कर लेता हूँ, ये अलग-अलग हो जाएगा, ठीक है। सीधा कर देता हूँ। अब इस छोटे वाले लाइन को मैं रेड कर देता हूँ यहाँ से और इसको मैं जूम कर लेना है एक बार इस प्रकार से, लगभग इतना। चलिए बड़े वाले लाइन को सेलेक्ट कर लिया और इस प्रकार से ड्रैग करेंगे और इस छोटे वाले में मिला देता हूँ इस प्रकार से। राइट क्लिक करेंगे, कॉपी हो जाएगा। चाहे तो आप एरो की से एडजस्ट कर सकते हैं, मेरे हिसाब से ये ठीक है इसलिए रहने देता हूँ। वापस टूल बॉक्स में जाएंगे और यहाँ से ब्लेंड टूल ले लेंगे और इसको मैं ब्लेंड कर देता हूँ। लाइन को आप यहाँ से कम बेसी कर सकते हैं इस तरह से। चलिए मैं 9 डाल दिया, इतना सही है मेरे हिसाब से। इसको मैं ब्रेक कर देता हूँ, वापस इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ और अनग्रुप कर देता हूँ यहाँ से, ठीक है। मैं जूम कर लेता हूँ एक बार इस तरह से और इस वाले लाइन को मैं सेलेक्ट करूँगा, इस वाले को, और डायरेक्ट मैं हटा देता हूँ और बाकी को मैं डिलीट करूँगा और थोड़ा सा मैं जूम करूँगा इस तरह से। टूल बॉक्स में से यहाँ से आपको मिलना है वर्चुअल सेगमेंट डिलीट टूल, इससे मैं डिलीट कर देता हूँ इस तरह से। चलिए इस प्रकार से डिलीट कर दिया मैंने, यहाँ से डिलीट करना था इस तरह से।
चलिए पूरे को मैंने यहाँ पर गड़बड़ हो गया, कोई बात नहीं। चलिए इस तरीके से मैंने डिलीट कर देना है इसको भी, सारे लाइन को इस प्रकार से। चलिए ठीक है, मैं देख लेता हूँ, डिलीट हो चुका है। अब इधर भी मैंने इसी प्रकार से डिलीट कर लेनी है। पहले तो जूम कर लेता हूँ तो ज़्यादा अच्छा रहना है। ठीक है, वापस सेम टू ले लेंगे और यहाँ भी इसी तरह से डिलीट कर लेता हूँ। चलिए फटाफट कर लेता हूँ इस तरीका से, लगभग हो चुका, ये वाला आ गया इस तरह से। इधर भी कुछ भाग है तो इसको भी मैं डिलीट कर लेता हूँ इस तरह से। ठीक है, छोटा कर लेता हूँ लगभग। ठीक है, इधर कर लेता हूँ। अब मैंने क्या करना है, इस छोटे वाले को यानी कि रेड वाले को सिलेक्ट कर लेना है इसको, और ब्लैक कर देता हूँ इस तरह से। पूरे को सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसका विथ लाइन को मैं बढ़ा देता हूँ, फोर करके देखता हूँ लगभग। ठीक है, थ्री में कैसा रहेगा इसमें भी चेक कर लेता हूँ, ये भी लगभग ठीक है। चलिए इसी को रहने देता हूँ और यहाँ से ग्रुप कर देता हूँ, एफ ट्वेल्व एक बार प्रेस कर लेता हूँ और दोनों को चेक करके यहाँ से ओके कर देता हूँ। पहले मैंने इसी प्रकार का एक बनाया था, उसमें आर्टिस्टिक मीडिया टूल का यूज किया था, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो चलिए इसमें मैं डबल क्लिक कर लिया और इस वाले एंकर पॉइंट को, ये सर्कल को यहाँ पर डाल देता हूँ। ऑल टैप सेवन करेंगे ट्रांसफॉर्म को ओपन करने के लिए, उससे पहले इधर कर लेता हूँ। मैं यहाँ से ओपन करूँगा, आ, पहले जो डाला हुआ था 270 सेम और कॉपीज में थ्री, और यहाँ से अप्लाई करेंगे इस तरह से। फिलहाल मैं इसको हटा देता हूँ, मैं छोटा कर लेता हूँ इस तरीके से बन के रेडी हो चुका है। इस लाइन को सिलेक्ट करके हटा देता हूँ, इसको पूरा सिलेक्ट करके कंट्रोल जी कर देता हूँ, ग्रुप हो जाएगा। चलिए लगभग ठीक है, इसका एक डुप्लीकेट बना लेते हैं। उससे पहले थोड़ा सा मैं इसको शिफ्ट के साथ में बड़ा कर लेता हूँ, इतना काफ़ी है। इसका एक डुप्लीकेट इधर बनाएंगे, राइट क्लिक किया, इसको मैं रेड कर लेता हूँ एक बार, इस तरह से ये दिखाई देना है। तो जूम कर लेना है इसको लगभग इस तरीके से, इस प्रकार से ये दिखाई देना है। तो यही था आज का छोटा सा ट्यूटोरियल। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और आने वाले वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और thank you so much for watching this video.